Welcome back in this channel digital coding Guru. Video start करने से पहले मैं आपको बता दूं, आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लो, बेल नोटिफिकेशन को हिट कर दे, जिससे कि वीडियो की सारी नोटिफिकेशन आपको मिलते रहे। आज का जो हमारा टॉपिक है वो है कि what is a computer, computer क्या है, इसके बारे में आज फुल्ली डिटेल्स हम मैं आपके सामने शेयर करने वाला हूं। तो वीडियो में लास्ट तक बने रहें। तो सबसे पहले फ्रेंड्स यहाँ पर आपको इसका इंटरफेस दिखा देता हूँ डैशबोर्ड की, जो कि है यहाँ पर computer है, यहाँ पे चार प्रोडक्ट्स है, computer है, सीपीयू है, कीबोर्ड और माउस है। सबसे पहले हम डैशबोर्ड की बात करेंगे क्योंकि computer क्या होता है, computer के बारे में सबसे पहले इंट्रोडक्शन उसका कर लेते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि इसका इंट्रोडक्शन है, तो computer and electronic device that storage, retrieve and process data and can be the programmed with the instructions. A computer is composed of hardware and software and can exist uh, the variety of size and configuration. तो जो computer होता है एक इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस होता है जिसमें जो डाटा को क्या करता है, स्टोर करता है, रिटर्न एंड प्रोसेस करके उसे एक प्रोग्रामेड फाइल में कन्वर्ट करता है, और ये computer क्या करता है, उसे कंपोस्ट करके हार्डवेयर या सॉफ्टवेयर के रूप में कन्वर्ट कर देता है। सिंपली इसका हो गया है computer का इंट्रोडक्शन। आई होप कि आपको बढ़िया से इसे समझ आया होगा, और मैं ये बहुत आसान भाषा में इसे बता रहा हूँ हिंदी में, जो कि हमारी मदर टंग है और मदर लैंग्वेज है। तो उसके बाद हम चलते हैं इसके डेस्कटॉप के बारे में समझते हैं कि आखिर डेस्कटॉप क्या होता है। डेस्कटॉप में सबसे पहले इसको हम मॉनिटर कहते हैं। मॉनिटर में यहाँ पर आप देख सकते हैं, मॉनिटर का मतलब होता है कि जो भी स्क्रीन हो हमें दिख रही हो सामने, जिसे हम टच भी कर सकते हैं। और सबसे पहले आपको यहाँ पर इंटरेस्टिंग सा फैक्ट है जो मैं यहाँ पर बताने वाला हूँ कि computer हूबहू जैसे इसमें आपको अंदर प्रोग्राम दिख रहा है मैं उसको ही बताने वाला हूँ। तो सबसे पहले यहाँ पर, यहाँ पर कोने में देख रहे होंगे स्टार्ट मेनू, यहाँ पर स्टार्ट बटन जो होता है यहाँ पर प्रोग्राम को स्टार्ट किया जाता है सिंपल। उसके बाद होता है कि
उसके बगल में जो है वो है क्विक लॉन्चर टूल बार, ठीक है। और जस्ट उसके बाद होता है टास्क बार होता है। टास्क बार में किस कोई भी चीज़ को शॉर्टकट तरीके से पिन अप कर सकते हैं और वहाँ से डायरेक्ट ओपन हो सकता है, ठीक है। उसके बाद दिया है सिस्टम ट्रे, उसके बगल में देता है क्लॉक, एंड उसके आप बीच में देख रहे हैं इंटरफेस जहाँ पे लिखा है डेस्कटॉप, उसके बाद लिखा है डेस्कटॉप आइकन्स। डेस्कटॉप आइकन्स होता है जो हम किसी भी एप्लीकेशन, जो भी एप्लीकेशन होता है उसकी आइकन्स को, ठीक है। इसमें बहुत सी सारी चीज़ें जो है बताने लायक है, लेकिन मैं आपको इसमें नहीं बता सकता क्योंकि ये छोटा सा इंटरफेस है। तो वो इस वीडियो में और आगे अब चलते हैं सीपीयू। सीपीयू के बारे में फुल इंट्रोडक्शन मैं देने वाला हूँ कि आखिर सीपीयू क्या है, इसके अंदर सबसे पहले क्या होता है। सबसे पहले आप ऊपर देख सकते हैं कंट्रोल यूनिट होता है। कंट्रोल यूनिट के बाद यहाँ पर चार ऐसी लाइन दी जाती है जिसमें इनपुट और आउटपुट होती है। उसके बाद कंट्रोल, कंट्रोल जो यूनिट होती है, कंट्रोल यूनिट से चार बार जो चार पैनल जुड़ी होती है वो होती है प्रोसेसर जुड़ी होती है। प्रोसेसर, प्रोसेसर में जो होता है रजिस्टर्ड जो जुड़ा होता है, ठीक है। उसके बाद कॉम्बिनेशन लॉजिस्टिक्स जुड़ा होता है और उसके बाद मेन मेमोरी जुड़ा होता है। इसी में दो लास्ट में जो पीछे जो होता है बैक इनपुट और आउटपुट रहते हैं, ठीक है। और उसके बाद कंट्रोल, ये सारे प्रोसेसर को कंट्रोल करता है इसका कंट्रोल यूनिट, ठीक है। यहाँ से टोटल प्लग जो होता है यहीं से कनेक्टेड होता है और यहाँ पर जो है बहुत अच्छी तरीके से इसको कनेक्टेड किया जाता है। यहाँ पे देख सकते हैं सबसे पहले जो कंट्रोल यूनिट है, मेन पार्ट इसका कंट्रोल यूनिट है। किसी भी चीज़ को सबसे पहले प्रोसेसर कंट्रोल यूनिट क्या होता है कि इन सारे चीज़ को कंट्रोल करके रखता है कि इसके कितने यूनिट कितना देना चाहिए, ठीक है। उसके बाद आता है कि प्रोसेसर। सबसे पहले प्रोसेसर का मतलब क्या होता है कि प्रोसेसर एक होता है, आम भाषा में कह दूँ कि एक हाथ है, एक हाथ से जो काम नहीं होता वो चार हाथ से किया जा सकता है बहुत आसानी से। एक हाथ से बहुत धीरे धीरे हो गया और जो प्रोसेसर है वो मतलब लगभग दो आदमी तीन आदमी मिलकर ऐसे काम जल्दी उसे निपटा सकते हैं, वो प्रोसेसर का काम करता है। अब जितना आप प्रोसेसर ले सकते हो, प्रोसेसर का जो वीडियो है मैं अलग से आपको बना के दूंगा जो बहुत अच्छा होने वाला है, ठीक है। तो आप लास्ट तक बने रहें अभी तक। उसके बाद उसकी मेन मेमोरी जो होती है उसमें हार्ड डिस्क भी रहती है जिसमें बढ़िया वो क्या कहते हैं सारी चीज़ स्टोर होती हैं, डाटा भी स्टोर होता है, ठीक है। अब चलते हैं जो हमारी सेकंड जो थर्ड है वो है कीबोर्ड के बारे में। सबसे पहले हम कीबोर्ड के बारे में देखते हैं कि आपको ब्लू कलर की सब दिख रही होगी, वो होता है टच एंड स्टैंडर्ड होता है। इसमें क्या होता है कि नॉर्मली जो न्यूमेरिकल्स होता है वो सारे चीज़ यहाँ पर रहते हैं और जो अल्फ़ाबेट्स होते हैं ये सारे भी यहाँ पर इनपुट किए जाते हैं, ठीक है। उसके बाद आप देख सकते हैं कि जो आपको पिंक, हल्का सा पिंक कलर का दिख रहा होगा उसको कहते हैं टच विंडो। आप देखे होंगे, आप कभी भी computer ओपन किए होंगे तो आपको नीचे कीबोर्ड में दिख रहा होगा टच विंडो होता है, उसे डायरेक्ट विंडो को ओपन किया जाता है और कुछ भी सर्च किया जा सकता है, ठीक है। उसके बाद आपको यहाँ पर पर्पल कलर का दिख रहा होगा टच मेनू एक्सटर्नल, ठीक है। कौन
तो उसके बाद जो होता है आपको सिंपल सा मैं बता दूं, उसके बाद आप देख रहे होंगे मतलब हल्का सा ऑरेंज कलर के जो ऊपर जो बटन दिखाई दे रहे हैं एफ वन एफ टू करके, यहाँ पर जो होता है ये फंक्शन होता है, जो टच डी फंक्शन होता है ये होता है, ठीक है। उसके बाद आपको ग्रीन कलर में देखता है, ये जो डायरेक्शन देता है, ठीक है। किसी भी चीज़ का डायरेक्शन का मतलब होता है कि आप इधर कर सकते हैं, साइड, ऊपर, नीचे, जो भी जिस तरह से एक्सेट्रा, ठीक है। उसके बाद आता है ब्लैक कलर में आपको दिख रहा होगा, ये होता है फंक्शन सप्लीमेंट्रीज, ठीक है। जो भी किसी भी फंक्शन को कंट्रोल करना होता है तो यहाँ पर आप अच्छी आ, क्या करते हैं, इस कमांड को दबा सकते हैं। उसके बाद वो अच्छी तरीके से आपके सामने इंटरफेस हो जाएगा और आप मज़ा ले सकते हैं। चलिए कोई बात नहीं। तो यहाँ पर आप दिखाते हैं, उसके बाद आपको टच एंटर्स होता है। यहाँ पर किसी भी चीज़ को एंटर प्रेस किया जाता है, किसी भी चीज़ को जब सबमिट करते हैं तो एंटर प्रेस करते हैं, जिससे कि आगे प्रोसेस बढ़ता है। उसके बाद आता है कि ऑर्डर्स, ऑर्डर्स होता है इसमें कि आपको कैप्शन लॉक हो जाता है कि आप फुल स्क्रीन करते हैं और उसमें क्या होता है कि कोई भी जो कैंसिल बटन होता है वो नहीं होता है। उसके बाद हम माउस के बारे में जानकारी लेंगे, नॉलेज लेंगे कि आखिर माउस कैसे वर्क करता है। यहाँ पर आपको सिंपल सा दिख रहा होगा कि वहाँ पे वायर है और इस साइड जो लेफ्ट बटन, लेफ्ट बटन होता है, उसके बाद बॉडी होता है ना, उसके बाद स्क्रॉल व्हील होता है और राइट बटन होता है। बस इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और शेयर भी करना ना भूलिएगा। मिलते हैं अगली।